हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज के क्वेश्चन को पढ़ेंगे। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, पंडित राम नारायण किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? ऑप्शन है सितार, वायलिन, सारंगी या बांसुरी। सही आंसर है ऑप्शन सी सारंगी से। पंडित राम नारायण सारंगी वाद्य यंत्र से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, नागरहोल राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, ओडिशा या मध्य प्रदेश। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी कर्नाटक। नागरहोल राष्ट्रीय पार्क कर्नाटक राज्य में स्थित है। ऑप्शन बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर है? ऑप्शन है चंबल, यमुना, नर्मदा या गंडक। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी नर्मदा। इंदिरा सागर बांध नर्मदा नदी पर है। ऑप्शन सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ढेबर झील किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र या राजस्थान। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी राजस्थान। ढेबर झील राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत की श्वेत क्रांति किस राज्य में शुरू हुई थी? ऑप्शन है गुजरात, पंजाब, हरियाणा या चंडीगढ़। सही आंसर है ऑप्शन ए गुजरात राज्य में। भारत की श्वेत क्रांति गुजरात राज्य में शुरू हुई थी। अगला क्वेश्चन, संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? ऑप्शन है स्वयं राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति या केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी केंद्रीय मंत्रिमंडल। संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? ऑप्शन है दस, ग्यारह, बारह या तेरह। सही आंसर है ऑप्शन डी तेरह। श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम तेरहवां था। तेरहवें राष्ट्रपति बनी थी वो और चौदहवें थे रामनाथ कोविंद जी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ है, झंडा गीत किसने लिखा है? ऑप्शंस हैं रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, मैथिली शरण गुप्त या श्यामलाल पार्षद। सही आंसर है ऑप्शन डी श्यामलाल पार्षद। झंडा गीत श्यामलाल पार्षद जी ने लिखा है। अगला क्वेश्चन, जॉनबिल मेला किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शंस है असम, केरल, तमिलनाडु या ओडिशा। सही आंसर है ऑप्शन ए असम। जॉनबिल मेला असम राज्य से संबंधित है। ऑप्शन ए सही आंसर है क्वेश्चन नंबर नौ का।
अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस, डायरेक्ट टैक्स कोड बिल संसद में कब पेश किया गया था? ऑप्शन है 2008 ईस्वी, 2009 ईस्वी, 2010 ईस्वी या 2011 ईस्वी। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी 2010 ईस्वी। डायरेक्ट टैक्स कोड बिल 2010 में संसद में पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यूक्रेन किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शंस हैं डॉन, वोल्गा, डनाब या नीपर। सही आंसर है इसका ऑप्शन डी नीपर नदी के किनारे स्थित है यूक्रेन। क्वेश्चन नंबर बारह, किगरी बिगरी दर्रा किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या राजस्थान। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी उत्तराखंड। किगरी बिगरी दर्रा उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन, एशिया का अंडा का कटोरा किसे कहा जाता है? ऑप्शन है बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेश या उत्तर प्रदेश। इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश को। एशिया का अंडा का कटोरा आंध्र प्रदेश को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, नाइचो किस देश की गुप्तचर एजेंसी है? ऑप्शन है कतर, पोलैंड, यूक्रेन या जापान। सही आंसर है ऑप्शन डी जापान। नाइचो जापान देश की गुप्तचर एजेंसी है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, शैम्पू का पीएच मान क्या होता है? ऑप्शन है चार पॉइंट सात से आठ पॉइंट एक तक, चार पॉइंट पाँच से आठ पॉइंट तीन तक, पाँच पॉइंट जीरो से नौ पॉइंट एक तक या सात पॉइंट जीरो से दस तक। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी सात पॉइंट जीरो से दस तक। शैम्पू का पीएच मान सात पॉइंट जीरो से दस तक होता है। तो इसी तरह का इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जीके जीएस के क्वेश्चन को और कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जानने के लिए, वीकली करंट अफेयर के क्वेश्चन को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।